दोस्तो आज हम एक पुराने एलेडी बल्ग से इस मॉस्क्यूटो किलर सर्किट को बनाना सिखेंगे तो चलिए सुरू करते हैं और सीख लेते हैं दोस्तो इसके लिए सबसे पहले हमें लेना परेगा कोई भी एक पुराना एलेडी बल्ग उसके बाद एलेडी बल्ग के उपर यहाँ पर जो एलेडी पैनेल होता है उस एलेडी पैनेल को हम निकाल देंगे अब हमें लेना परेगा दोपीस 1N400 साथ डायोड उसके बाद एक डायोड का एनलेडी बल्ग के पॉजीटिव तार के साथ और दूसरा डायोड का कैथोर पीन हाँ एलेडी बल्ग के नेगेटिव तार के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक 1.5UF 400V क्यापसिटार उसके बाद इस क्यापसिटार को हम इस डायोड के एनोड पीन के साथ और इस डायोड के कैथोड पीन के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हमें लेना परेगा एक डॉबल साइडे टेप का टुकरा उसके बाद इस टेप के टुकरे से हम ऐसा एक स्क्वाइर से बना लेंगे उसके बाद इसके उपर की तरफ हम एक बड़ा छेद बाला नेट का टुकरा और इसके नीचे की तरफ हम एक छोटा छेद बाला नेट का टुकरा ऐसे लगा देंगे उसके बाद ये दो नेट के टुकरे के साथ हम दो तार ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हम ये दो तार जो हमने नेट के साथ कनेक्ट किया है ये दो तार हम इस क्यापसिट आड़के ये दो पिंग के साथ ऐसे सोड़ा कर देंगे अब हम इस नेट को LED बल्ब के उपर ऐसे लड़ा देंगे तो दोस्तों ये छोटा सा सकित तयार हो चुका है तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखते हैं दोस्तों पुका है झाल झाल